हेलो फ्रेंड्स कैसे आप आशा है कि आप सब ठीक होगे तो फ्रेंड्स आज हम आपको सुजी से बहुत स्वादिश्ट और टेस्टी नास्ता बना कर बताएंगे कि किस तरह और कैसे बनाया जाता है जो बिना ब्रेड के बिलकुल ब्रेड जैसा ये नास्ता बनकर तग्यार ह जगा होगा और इसे एक बार खाएंगे तो आप बार बार बना कर खाएंगे तो आये शुरू करते हैं सबसे पहले मैंने एक बाल ले लिया है तो आप देख सकते हैं यह मैंने खाली बाल लिया है अब मैं इसमें एक कटोरी अपनी सूजी डाल देती हूं आप देख सकते हूं मैंने एक छोटी कटोरी सुजली हुई है और अब हम डालेंगे इसमें कुछ वेजेटेबल वेजेटेबल मैंने ली हुई है पेपसिकम ये दोनों चीज़े मैंने इसमें डाल दी है और अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चमस दही का तो देखिए यह एक चमस में तही आड़ कर रही हूं और अब मैं इसमें डालूंगी स्वाद अनुसार लमक तो देखिए यह अच्छी से निख्ष कर लूगी और अब मैं इसमें डालूंगी पानी आपको इसका पत्रा भूल नी बनाना है बिल्कुल दो जैसा तयार करना है अब तोड़ा सो पाने में इसमें बिए यह अपर शूजी को इसे तरह प्रिइन के लिए एक तरफ रख देते हूं तो फरिंज सब लिए सब Ugh मारे ख जोजे इसे फकर तयार हुरी है अपनी गडाई में अपनी इसमें पाने रख लेती हूं कडाई मैं कडाहिवंज में डाल दिया है मैं इक दो गलास पानी डाल है लोका इस है अभी होने के छोड़े कि हम जो स्टेम में हो कर दूँचे को दोटें हैं है अब छैया एक ठीवाला सौधा आप पाने भान जे आपको 1-2 टी स्पून ही डालना है क्योंकि इससे हमारी सूजी काफी फूल जाएगी और अब हम इसमें डालेंगे 1-2 टी स्पून बेकिंग सोड़ा इससे भी हमारा जो भी नासता हम बनाएंगी वह अच्छी से फूल जाता है यहालend केक भी मैं यहीं यूज होता है तो देखिए मैंने से इसमें डाल लिया है तो जब तब हमारी सूजी उच्छी से खूल कर तयार हो रही है तब तक हम अपने केक वाले को अच्छी से घरीज कर लेते हैं हैं यहीम के अपना नासता बनाकर तक Remी और अश्पून में चार अब हम एक बाब फिस से अपनी सूजी को अच्छे से ही लाके अपने बैटर को जिसे में डाल देंगे तो देखे फ्रेंस मैंने इसे अपनी केक टीन में डाल लिया है अब हम इसे अपने खड़ाय में रख देंगे स्टेम होने के लिए तो देखे जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने कड़ाई में एक स्टेंड रख दिया है और इसी के ऊपर मैं इसे रख दूँगी और अब हम इसके ऊपर लगा देंगे तो देखे वाली इसके ऊपर धकन लगा दिया है अब इसे आप 10-15 मिंट के लिए इसी वहां इसी में डालने हमी थोड़ी से सर्थो के दाने घृण एन देखिया हमारे सर्थो के दारें चट कने लगी है अब इसे हम लोग लें पैट् momento कि इसमें डालेंगी दोशे 4 पति इसमें बला देगे पर अब इसमने हम इसमें प्रस्दिए बालु यह दो मेने मेरे उपर आप ली होएं और अब हम इसे अच्छी से निक्स कर लेंगी और अब इसमें डालेंगी हम थोड़ी सी हल्दी लाल मिर्स पोडर तो देखिए फ्रेंज थोड़ा से मैं इसमें नमक डाल लिया है स्वादन साथ और अब हम अपने मसाले को हिला देंगी मसाला बनकर तयार हो जाता है अब इसके हम एक टाइट भी रख देंगे तो देखिए फ्रेंज ऐसे कि मैंने आपको बता था मैंने इसी गरम पानी में कड़ाई में रख दिया था और अब भी मैंने इसी जश्ट मिंकाला है तो आप देख सकते हो यह इस परकार का बनकर तय तयार हो जाता है अब हम इसके वो चारो तरफ से चाकू की साहता से इसके चारो तरफ चाकू लगा की से उतार लेंगी यह बहुत आसानी से बनकर तयार हो जाता है अब हम इस तरह से निकाल लेते हैं तो देखिए हमारे यह नास्ता इसमें निकल कर तयार हो चुका है आप न देख सकते हूँ और अब दबाति कर इस परकार न इसे मेडियम आकार दे लेंगी और इससे सीधा कर लेंगी तो देखिए यह कितना बढ़ी और कितना लाजवाब न कर तयार हुआ है तो अब हम इसकी next process करते हैं इस सЕ पहले मैं इस लंबे बल िस परकार cut कर लूगे तो देखिए, यह खितने बड़ेया बनकर तयार हुए हैं आप देख सकते हूँ, अब इसी के ओपर में अपना मसाला रख लेती हूँ, जो कि हमने आख बना लुका बना कर तयार किया था तो देखिए मैने अपने अलू के मसाले को इसके ओपर फैला लिया है अगर आप तीखा खाना पर संद करते हो तो आप इसमें मिर्ची भी डाल सकते हूं तो देखे फ्रेंट्स आप देख सकते हो बिना अलू की बिना ब्रैड की हमारा यह ब्रैड का नास्ता कितना बढ़िया बनकर लाजवाब बनकर तैयार हुआ है यह दिखने में भी काफी अच्छा दिख रहा है अब दूसरे को भी हम इसी तरह है इसके अंदर अपना अलू का पेश्ट रखेंगे और इसके उपर दूसरी परत रख लेंगे तो फ्रेंट्स देखें कितना लाजवाब और कितना बढ़िया नास्ता हमारा बनकर तैयार हुआ है आप देख सकते हों अभी मैं इसी डिफ्राई करूंगी तो उसके लिए मैं अपनी गैस को उन पर लेती तो देखें मैंने अपने गैस पर कड़ाई रख ली है और कड़ाई में डालेंगे हम थोड़ा सा ओइल ज्यादा ओइल नहीं डालना है आपको क्योंकि मैं इसी डिफ्राई कर रही हूं और इसको हम चारों तरफ फैला लेंगी और इसी के अंदर अपने इस नास्ते को रखी डिफ्राई कर लेंगी हमने दोनों नास्ते इसी में रखनेने हैं तो देखे फ्रेंड्स आप देख सते हैं हमारा नास्ता कितना लाजवा विसका हुआ है और इसे इस तरफ करके हम दूसरे को भी पलट लेते हैं थोड़ा दोनों नास्तों को हम थोड़ा थोड़ा इसी प्रकार सेख लेंगे तो देखे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमारा कितना बढ़ीया और लाजवा विसका बनकर तयार हुचका है बहुत ही टेस्टी और ही विसका ही नास्ता बनकर तयार हुचका है आपको यह नास्ता कैसे लगा एक बार हमें जरूर बदा ही का अगर आपको हमारी वीडियो पस्टराई है तो लाइक कीजिए अपने दोस्तों में शेर कीजिए उनको सब्सक्राइब करना ना भूले साथ में नोटिविकेशन बेल जिरूर दबाएं ताकि आपको हमारे नहीं वीडियो का लिक्स मिलता रही है